हेलो दोस्तों रैसे आप सब आशा करता है आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए आप सब के रिकार्मेंट पे मैं लेकर आ गया हूं हम तेटर वाइरिंग का फूल वीडियो दोस्तों यह आपना सीमेक्स का 90909191 सीमेक्स का 5400 और बहुत से हम तेटर में यह बोड लगत है तो इसका वाइरिंग मैं आपको कंप्लेट बताने वाला हूं इसमें मैं इसे लिए थोड़ा वीडियो लंबा हो गया है तो लेकिन वीडियो पूरा एंड तक देखना ताकि आपको पूरा नौलेज मिल जाए यह वीडियो देख लोगे दोस्तों तो आपको दुआरा कि किसी और मैं सोचना नहीं पड़ेगा अब कोई भी हम्तेटर कम्प्लेट वाइरिंग कर सकते हो तो चलिए मैं आप सबको वाइरिंग पूरा देखाता हूं दोस्तों तो चलिए वीडियो पर हुई ह法 कि तो देखें दोस्तों हमने यह बोर लेए है यह हमारे सीम मैकश के नाएन एन ओन करने ओन हम भी दोस्तों कर प् Two-फिंट यह बोर कर दोस्तों तो चलिए 10-11 से लगता है सीमेग्स के टावल करफी टावर में भी बॉड लगता है और इसमें ऐसा है कि दोस्तों यहां पे जो अगर 9090 का बॉड देखने जाने तो सैमी रहता है सिक्स्क्राइं रहता है और यहाँ पर फूर सूकेट लगा रहता है और यहां पर फॉर पॉइंट तावर में आता है दोस्तों 9191 बोड हम तेटर आपने देखा योगत आपको आइडिया हो गाई तो चलिए अब इसमें एक साइड आता ही लाइन आ जाता है और एक साइड वह स्पीकर दोनों मास्टर जो टावर ना स्पीकर आथा टावर का वजाने के लिए वह दोस्तों आउट पूट के लिए स्पीकर आउपूट अब हम यह मरबेंगास टेम और वह दोस्तों यहां चीजह चार लगी है देखें आइसी जो लगी है ना इसमें से दो आइसी speaker के है जो speaker हमारा बजाने कवर लिए होता है उसके आउट्पूर्ट के लिए बीस दीस की दो आइसी लगी है दोस्तों देखें बूफर का कनेक्शन आउट होता है देखिए यहां से अपना बूफर का कनेक्शन आउट होता है यह वाला तो देखिए यहां पर बेस का कनेक्शन अजाएगा बूफर चलाने के लिए चेंज का उसके बाद हम चलते हैं यहां पर वाइडिंग का सबसे पहले यहां पर देखे वैंड दोस्तों यह मिहां पर आपके कनेक्षिन होगा बीच में जीओ आएगा बाकी दोनों साइट 12 आजाएगा तो यहां पर अपना ट्रास्पर्मर का कनेक्षिन आएगा सोकेट के साथ ही आता है तो सब्सक्राइब नहीं है कड गया है आपको पूरिया तो बैरेक यहां से यह connection कर सकते हो दोस्तों दिखिए ए बीच और गराउड है जीरो और यह पर एक साइड कि अबारा दूस्ते दिखिए तो तो अब बहुत पर त्रांपर कनेक्शन है अब दूसरा हम देख लेते हैं कर झी giorno करनेक्षिन इसमें कहां से और कर इसे होते हैं तो यह कनेक्षन और यह là 700500 को पाँवर सप्लाइए करती है और जो इसमेंहें हम ऩिए जो यायट आथ दोस्कोर इसमें अगे जो लाइट लगा रहता है वो लाइट चलाने네 के लिए ओन्पोट होता है टो यहां सब्सक्राइब से यहां से पाँच वाले भाग में तो देखे यह लगी है maak कि देखी यह हमारी लगी है आठाता जीरव पाइसी इसका एक साइड यहांसे एक स्वर्ट एले हीूंपूट होता है से 12ंद्र और यहां दूसरे साट पुदा होता है तो जो 5 वोल्ट होता हो वहां से हमारा ये कनेक्सksom जाता है सब्तिख साथ यह को है कि यह जो पॉइंट यह पंक्र है यह हमारा इसमें से पाफर जाएगा कि कार्ड कि यहां से बेखें कि यहां से है और टोस्तों यहां से यह प्लस है और टोस्तों जो वॉल्ट जा रहा है यह प्लस है और यह जूँसरा है यह माइन स सब्सक्राइब दोस्तों हम धेखा Member कि वहसं बोइट रहेगा फिर दोस्तों यहां पे क्या होगा जो ढिक्सना अता उसी किरते हैं तो यहां सेला कर जो ग्राउन रहेगा यह प्लस और मैनस दो्स्तों टो हमारा जो अंदर रहे क्या हम सामने एक लाइट जलती है इसको लाइट तो इसके अंदर कनेक्ट होगा तो इसमें से लाइट भी जलेगा तो दूसरा आपने देख लिए यहाँ पर अब चलिए दूसरा कनेक्शन देखते हैं तो दोस्तों आपने यह वह अपना यूस्बी काट का पावर आउपट देख लिए कि यहां से पावर जाता है अब हम दूसरा देखेंगे यह सोकेट जो एकदम इस पॉरपट बगल में आता है यह है लाइन इन जो हम स्टेरियो टू आर्ची वायर लगा के बजाते हैं दोस्तों मोबाइल स्टेरियो टू आर्ची तो उसका इन्पुट यहां से जो आउट्पूट होता है वह यहां पर इन्पूट होता है दोस्तों इसमें से जो लाइन इन आउट्पूट होगा यहां से चलेगा दोस्तों हम यहां पर लगाएंगे यहां से लगेगा यहां से आउट्पूट होगा और यहां पर इन होगा उसके बाद ही हमारा यहां से इंपूट और यहां से आउट होगा और यहां पर इंपूट होगा तो यह बढ़ करेगा तो यह हमारा लाइन का कनेक्शन हो गया दूसरा कनेक्शन ही यह हमारा वोल्यूम करता है माइक का हमारे 9090 जो माइक है ना यह माइक चलाने के लिए है उसका वोल्यूम कंड्रोल करने के लिए है इसमें से जो इसका वोल्यूम कंड्रोल करने के लिए है इसमें से जो इसका वोल्यूम का कनेक्शन इसके अंदर आएगा तो यह वोल्यूम कंड्रोल करेगा माइक का और उसका जो माइक क का connection होगा वो यहां पे होगा दोस्तों प्लस-mines लेखें इसका वह प् compressed connection यहां पहोगा लिए है एसओ झेक है यह ना यहां पर मैइक का connection होगा री के मैइक है इसका connection इνपूट यहाँ पे होगा यहाँ पर लगाएंगे इसका इन्पूट यहाँ होगा इसके बार माइक लगा उवर करेगा मिदेखिए यह m माइक का इंपुट और यह हो गया का कंट्रोलट में यहोडियो है ओडियो कार्ड में से V यहां पर आएगा उसके बाद हम इसमें से अट्यों आउट होगा तभी चलेगा और यह है एंटिना का कनेक्शन दोस्तों इसमें लगेगा एंटिना ओके एंटिना और यह इंटिना का सोकेट तो यह हमारे है primary support यह म्हारा स्पीकर चलने के लिए और यह है लाइन नियुह का चनेक्शन यह बेज करोगोड़ और यह कि कमें देखे ओ कि हमारा चु trudस करने के लिए यह जर्डाने को यह करते हैं यह 7 यह ए similarly स्वाथ और यह ओम्रोर्ल तो दिखा दोस्तों आपने इसका फीचर्श पूरे दिख लिए अब इसको लाइव कनेक्शन करके आपको दिखाएंगे कि इसका लाइव कनेक्शन अ कैसे होगा पुड़ा ओन्फेटर में जरूर करना दोस्तों तो चलिए हम इसका कंप्लेट वाइरिंग देखते हैं तो इससे पहले अगर आप ने हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसे वीडियो में आप सब्सक्राइब के लिए बनाता रहा हूं और आप सब्सक्राइब यान बढ़ता रहे दोस्तों तो चलिए हम इसकी कंप्लेट वाइरिंग आपको करके दिखाते हैं तो सब्सक्राइब करनेक्शन सब कुछ है मैं आपको करके समझाता जाओंगे कौन सा कनेक्शन कहां गया है और आपको कंप्रेट पता चल दाएगा कोई भी दिक्कत नहीं होगी दोस्तों तो चलिए मैं आपको करेक्शन करके दिखाता हूं यह हमारा PCV है इसमें देखिए यह माइक है और रीमाक का विल्यूम है फोर्पेंच शोकेट अब यह सारा कंट्रोलर यह क्टॉलर ऊपको कंट्रोलर है तो चलिए हम तो कनेक्शन करके देख लेते हैं देखिए इस सब कंट्रोलर सोकेट वाला ही है तो फटा-फट हम आपको समझा देंगे ता खली शोक्री ल सब्सक्राइब का कनेक्शन है पुइंट है यह बारा जिर बारा का यह हमारा बूफर का पॉइंट देखिए हमारा जो बूफर लगा है इसका पॉइंट है यह बूफर का कनेक्शन है उसके बाद यह हमारा यूस्भी को पावर देने के लिए जो यह है यह वाला देखिए दो वाला जो डिसको लैड चलती है उसका कनेक्शन यह है दोस्तों ओके और यह कनेक्शन है लाइन इन का देखिए यह लाइन मतलब यह यहां पर लगा हुआ है लाइन इन यह यह वाला कि इसका कनेक्शन है दोस्तों लाइनिंग का देखिए यहां से जो हम लाइनिंग करेंगे वह यहां पर इन्पूट होगा दोस्तों देखिए जो हम स्टेडियो टूर्सी चलाने के लिए आता यह वाला एई यू एक्स मोल होके दोस्तों यह हो गया हमारा लाइनिंग यह वाल यह दोनों यहां आउट्फुट है ये इंदर गया है और ये जो आउट्फुट ऊथ गया है ये यह वी इसके अंदर गया explores ओड़ा भूंट गया है ना है यह आपको वुखや अपना जिकली करने के वाला जो कीपेड ाता है दोस्तों यह कन्ट्रोल काने का लिए दिखिए यह यह यहां पर लिखाइए अधे है क्यार कि ओके वाल्यूम प्लस मैनस मोड और ट्लेव ऊसरा क्या है यह रहर्वक बाता का दिखें देखें यह जो निकला है यह USB card का है जो सिधा इसके अंदर लगा है उसके लिए तो देखें से यह USB card में गया है तो देखें लिए दोस्तों अब हम चलो अब को यह जल्दी से हम तेटर पर यह पुड़ा वाइरिंग कंप्लेट करके दिखाते हैं तो चलिए दोस्तों में इसके connection चालू करते हैं देखी यह हमारा transformer का connection यह हमने यहाँ पर complete कर दिया यह हमारा दूसरा है buffer का wire जो मेने आपको दिखाया था यह हमारा buffer का wire यह लगेगा यहाँ पर देखें यह point manager आपको दिखाया था कि अब दूसरा कनेक्शन है हमारा यह आ गया यह हमारा लाइन है जो हमारा ओडियो को दिखाए लाइन अओडियो इंपूट तो यहां पर आजएगा दोफिती ओडियो इंपूट हमारा यहां पर आएगा लुट गया है कि यहमारा ओडियो इन हो गया आज ऐसके बाद यह हमारा हो गया लाइन यहां पर लाइनी हो कि दोस्तों यह लाइन देखिए अब दूसरा कनेक्शन करते हैं हम इसमें यह है यहां पर आ गया और दूसरा कनिक्षन है यह यह पीछे से लगेगा तो मैं आपको का वोल्यूम कंट्रोल करने के लिए कि यहां आ गया और यह है मारा माइक का कंट्रोलर अपना इन्पूट माइक जो हमें इन करना है वो कि मच्छे से लगा देंगे यहां पर कि जो देखिए दूस्तों कि यह हो गया complete ऑनी बस बचा है तो लाइट का कनेक्शन करना है जो आगे यहीं यह युएंट आती है वह दोस्तों देखिए कंपंड हो गया कि वाइडिंग कमड़िट इतना ही वाइरिंग यह वूफर का कनेक्शन यह ट्रानसफर्मार का कनेक्शन यह लाइन इन एक्समोड वाला यह पावर सप्लाई अपना यूस्वी काड गो जाने के लिए पाँच वल यह है माइक का विल्यूम यह माइक का है और दूसरा यह यह बचा connection यह है एंटीना यह हमारा यह यह लाने के लिए हमने इसका भी connection कर दिये अब आपको एक connection हम करकें से दिखादेते हैं इसमें देखिए यह में यह तो श्रेड में जो सब्सक्राइब सब्सक्राइब उससे थिखाते हैं यह तो मैंने आपको बता है किसमें एससी के लिए और दूसरा वात आता है आן यूएस्बी पॉइंट के लिए जो मैंने आपको यूएस्बी काड में से दिखा दिया और अपना वोल कीपेड और यूएस्बी काड ओके दोस्तों तो वाइरिंग आपको कंप्लेट समझ में आए अगर कोई भी नहीं समझ में आए तो हमें आपको कमेंट में बताओंगा या तो फिर अलग से वीडियो बना दूँगा तो चलिए वाइं आपको इसमें कंप्लेट यह वाइरिंग करके दिखा देता हूं कि दिखें दूस्तों यह कनेक्शन हम यहां पर कर देंगे दूसरा कनेक्शन अब कर देंगे यहां पर अगरे कि दूसरी ग्राउंड हो गया हमारा यह ग्राउंड है और यह है कनेक्शन दोसका 5 वोल तो चलिए अब हमें रही एक कंप्लेट हो गया है को मुझेत पysisट 10 करने की बारी है दोस्तों अभी हम से लिड़ कंप्लेट वाइर train को हो गया कोई भी वाइर इनिस में नहीं है देखेंगर को हम इससे करने के लिए कर लेते हैं दोस्त FEMA T कर दिया है यह जो डिसको लाइट के बार बता रहा था यह यूस्बी काट चालू हो गया दोस्तों देखिए अब हम यह से कोई भी आप पैंड्रे वागेरा लगा लेते हैं और यह चालू हो जाएगा को प्लीट अबने पेंगे लगाली है देखिए दुसको अबा मिसमे एक्षा स्पीका लगाले तेखिए देखिए प्रेखिए प्रेखिए तेरे मेरे सपने सभी तेरे मेरे सपने सभी बंद आखों के ताले में जाविका ढूंडे बता वो चांद के प्याले में फिर भी सपने कर देखा दोस्तों आपको मैंने सब्सक्राइब करके दिखा और पहले समझा दिया कि कौन सा वायर कहा लगेगा अगर फिर भी आपको सब्सक्राइब डेखार को दोस्तों तो डेखे दोस्तों यह हमारा इह gefी करनाओ है आज दोस्तों और लाइक कहने दोस्तों आज collective हपी है जो था मैंने अपको सब्सक्राइब कर दिका दिए यह एम होग दोनों और यह नाई झिए कि दोस्तों चलिए हाँ से बनागे देख लेता हैं इसे कहा गया है कि मेज्वेग इस तिरिक आप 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 है आप है इस्था नहीं आप आप अगर माइक लगाते तो इसका बुल्ली में हम ज़्यादा कर सकते हैं दोस्तों तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करना दोस्तों और अगर कोई भी कुछ समय में ना आया तो इसका कॉमेंट बॉक्स में ज़रू कमेंट करना दोस्तों और वीडियो करना ज्यादा ज्यादा शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि यसे वीडियो में आप सब के लिए बनाता रहो दोस्तों धन्यवाद